किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे पीजीआर प्रोडक्ट चमत्कार की, जो कि घरडा केमिकल्स लिमिटेड का आता है। अगर बात करें घरडा कंपनी की, तो घरडा केमिकल्स का भारतीय उपमहाद्वीप के किसानों को खेती में अति आधुनिक प्रोडक्ट देने में महत्वपूर्ण योगदान है। घरडा कंपनी ने बहुत सारे प्रोडक्ट जो है आधुनिक दिए हैं और क्वालिटी भी इस कंपनी की शानदार रहती है। इसी कड़ी के तहत पिछले दो तीन सालों के अंदर ही चमत्कार एक प्रोडक्ट जो है पीजीआर कंपनी ने, घरडा कंपनी ने दिया है, जो कि थोड़े से समय के अंदर ही किसानों के अंदर एक अपनी मजबूत पकड़ बना चुका है। बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। इसकी बात करेंगे हम कि इसके रिजल्ट कैसे हैं, क्या क्या काम करता है फसलों के अंदर, इसका रेट कितना पड़ता है, इसकी डोज क्या है, संपूर्ण इस पे बात करेंगे। तो मैं हूं LR Chaudhary, आप देख रहे हैं Kheti Discovery. किसान भाइयों, अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलते हैं किसान भाइयों, बात करते हैं घरडा कंपनी के चमत्कार प्रोडक्ट की। किसान भाइयों, खेती के अंदर पीजीआर प्रोडक्ट का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। पीजीआर का मीनिंग होता है plant groth regulator टॉनिक। जी हाँ, इसे फसलों की ग्रोथ के लिए यूज़ किया जाता है। लेकिन ये जो प्रोडक्ट है चमत्कार, जिसे चमत्कार के नाम से जाना जाता है, इसके अंदर टेक्निकल है मैपिक्यूट क्लोराइड पाँच प्रतिशत। इस प्रोडक्ट की एक खूबी और भी है कि अगर फसल की बढ़वार नहीं हो रही है तो ये प्रोडक्ट बढ़वार भी करता है, और अगर बढ़वार ज़्यादा हो गई है तो उसे कंट्रोल भी करता है, यानी कि मेंटेनेंस का काम करता है। अगर फसल ज़्यादा बढ़ रही है तो उसे कंट्रोल कर देता है, बढ़ने नहीं देता, जिसकी वजह से जो जो फसल सर्वाई हो जाती है, यानी कि बढ़वार कर रही होती है, उस पर क्या होता है कि फ्लावरिंग नहीं आती है, फल और फूल नहीं लगते हैं। तो ये अगर जब उसकी प्रोडक्ट करने के बाद ग्रो रुकेगी, बढ़वार रुक जाएगी, तो उसका जो हार्मोन्स है वो फूल और फलों के ऊपर काम करना स्टार्ट कर देता है, यानी कि जो उसके फल फ्लावरिंग जो आनी होती है उसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर देता है, जिसकी वजह से उसके ऊपर फूल और फल अति अधिक आ जाते हैं, यानी कि फसल का जो वज़न है, यील्ड है, वो अच्छी निकल जाती है। और अगर फसल हाइट नहीं कर रही है तो उसके हाइट ये प्रोडक्ट बढ़ा देता है। यह एक पीजीआर टॉनिक है। अगर इस प्रोडक्ट के काम करने की प्रतिक्रिया बात करें तो यह पौधों के पत्तों में गिरकर पौधों के टिश्यू द्वारा पूरे पौधे में फैल जाता है। इसके छिड़काव करने से तीन से छः दिनों के बाद ही इसका शानदार रिजल्ट देखने को आपको मिलता है खेती के अंदर। अगर बात करें ये किन किन फसलों में किया जा सकता है, तो जैसे आलू, सोयाबीन, कपास, मूंग, मोठ, उड़द, मसूर, चना, गवार, अरहर, टमाटर, इसके अलावा और भी बहुत सारी फसलों के अंदर इसे किया जा सकता है। अगर आप किसी भी अन्य फसल का जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके आप उसका रिप्लाई दे सकते हैं। हम मात्र एक घंटे के अंदर अंदर हर कमेंट का रिप्लाई करते हैं। इसका छिड़काव किस समय फसल में करें तो ये अलग अलग फसलों पर डिपेंड करता है, क्योंकि कुछ फसलें लंबे टाइम की होती हैं और कुछ कम टाइम की। तो ऐसा करें, आप किसी भी फसल के जब फ्लावरिंग आने का समय होता है, एक छिड़काव उस समय कर दें, या आपको लगे कि फसल अति अधिक बढ़ रही है, फ्लावरिंग नहीं आ रही है, तो उस समय इसका छिड़काव तुरंत कर दें।
या आपको लगे कि फसल को बोई को काफ़ी टाइम हो गया, हाइट नहीं हो रही है, तो भी इसका छिड़काव कर सकते हैं। रूटीन में आप जैसे लगे कि फ्लावरिंग का समय हो गया उस समय कर दें। दूसरा छिड़काव जब लगे कि फल और फूल काफ़ी हाफ जो टाइम हो गया है, पूरा हो गया है, आधे जो है पचास प्रतिशत फल और फूल बना लिए हैं, उस टाइम दूसरा छिड़काव भी आप इसका कर सकते हैं। लेकिन एक छिड़काव से भी आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट दिखाई देंगे। किसान भाइयों, अगर इसकी डोज की बात करें तो 250 एम एल से लेके 300 एम एल प्रति एकड़ आप इसकी डोज रख सकते हैं। अगर हेक्टेयर की बात करें तो साढ़े छः सौ एम एल से लेके 800 एम एल प्रति हेक्टेयर रखें। अगर प्रति लीटर प्रति लीटर वाटर की बात करें तो किसान भाइयों, आप बड़ी फसलों के लिए जैसे कि कपास है, सोयाबीन है और अरहर है, गवार है, ऐसी फसलों के अंदर आप इसकी ढाई एम एल प्रति लीटर वाटर डोज रख सकते हैं। और जो छोटी हाइट की फसलें हैं जैसे आलू है, मूंग, मोठ, उड़द, ऐसी फसलें हैं जैसे चना है, टमाटर है, इनके अंदर दो से सवा दो एम एल प्रति लीटर वाटर आप डोज रखें, इसका छिड़काव कर सकते हैं। बहुत ही शानदार आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। किसान भाइयों, ये थी संपूर्ण जानकारी। जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। किसी भी सवाल का जवाब हासिल करने के लिए अन्य किसी भी फसल से संबंधित आप क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप हमें कमेंट करके उसका जवाब जरूर हासिल करें। मात्र एक घंटे के अंदर हम रिप्लाई करते हैं। किसान भाइयों, हमारा पेस्टिसाइड कंपनियों में 20 साल का एक्सपीरियंस है, उसके बिहाफ के ऊपर हमारी जानकारी प्रैक्टिकली एंड टेक्निकली स्ट्रांग होती है। तो चलते हैं किसान भाइयों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।